सब्सक्राइब करें लेडीज यूट्यूब चैनल को और उस घंटे को भी दबाएं ताकि नई नई वीडियोज आप एक घंटे भी ना मिस कर पाए, जो कि बिल्कुल फ्री है।
देखिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम शॉपिंग बैग बनाना सिखाएंगे। बहुत ही आसान तरीके से शॉपिंग बैग बनाना सीख जाएंगे। सबसे पहले हम बैग की लंबाई चौड़ाई नापेंगे। हमें दो पीस इस तरीके की चाहिए जिसकी लंबाई तेरह इंच है और चौड़ाई ग्यारह इंच। हमें इस तरीके के चाहिए तनी लगाने के लिए। लंबाई तेरह इंच है और चौड़ाई तीन इंच है। हमें इस तरीका का चाहिए जिसकी चौड़ाई सात इंच है और लंबाई नौ इंच है। और हमें इसमें से जिप एक लेनी है। इस तरीके से एक हम जिप लेंगे। अब हम ये सिंगल जिप को सीधी साइड हम नीचे रखेंगे और इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। चारों ओर सिलाई लगाएंगे। एक इंच यहाँ से छोड़ के इस तरीके से चारों ओर सिलाई लगाते जाएंगे। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए लाल बटन को दबाएं ताकि हमारी वीडियो आप तक पहुंच सके। अब हम यहाँ पे इस तरीके से जोड़ के यहाँ से कुंडे को डालेंगे। कुंडे को हमने डाल लिया है। अब हम जिप को इस तरीके से यहाँ से अंदर की तरफ इस तरीके से डालेंगे। देखिए हमने अंदर की तरफ डाल ली है। अब हम जिप को इस तरीके से यहाँ से रख के, यहाँ से इस तरीके से रख के सिलाई लगाएंगे। यहाँ से हम कपड़े को फोल्ड करेंगे और यहाँ से इस तरीके से निशान लगाएंगे। निशान लगा के हम बीच सेंटर पे एक एक कपड़े को यहाँ से रख के चारों ओर सिलाई लगाएंगे। यहाँ से कपड़े को दाब के चारों ओर सिलाई लगाएंगे। इस तरीके से सिलाई लगाते जाएंगे। बहुत ही आसान तरीके से शॉपिंग बैग बनाना सीख जाएंगे। इस तरीके से सिलाई लगाते जाएंगे। देखिए हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसके ऊपर दूसरा कपड़ा रखेंगे और चारों ओर सिलाई लगाएंगे। यहाँ से इस तरीके से सिलाई लगाते जाएंगे।
यहाँ से इस तरीके से लगाते जाएंगे। देखिए हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसको सीधा करेंगे। यहाँ से इस तरीके से सीधा करेंगे। देखिए हमने सीधा कर लिया है। अब हम यहाँ से कपड़े को फोल्ड करेंगे और चारों ओर सिलाई लगाएंगे। यहाँ से सिलाई लगाते जाएंगे चारों ओर। देखिए हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसमें तीन इंच की पट्टी लेके इसको फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। इस तरीके से पट्टी को सिलते जाएंगे। दोनों पट्टी को इसी तरीके से सिलते जाएंगे। देखिए हमने सिलाई लगा ली है। अब हम यहाँ से इस तरीके से निशान लगा के इस पट्टी को यहाँ से जोड़ेंगे। यहाँ से निशान लगा के जोड़ेंगे इस तरीके से। ऐसे ही हम दूसरी तरफ पट्टी लगाएंगे, जिसे हम तनी बोलते हैं। देखिए हमने दोनों तरफ पट्टी को जोड़ लिया है। अब हम इस तरीके से यहाँ से बैग को फोल्ड करेंगे, यहाँ से इस तरीके से, और, और इस पार भी इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ से इस तरीके से मोड़ेंगे, यहाँ से इस तरीके से मोड़ेंगे और यहाँ से इस तरीके से जिप को लगा देंगे। तरीके से देखिए, देखिए हमारी बैग तैयार हो गई है। अब हम इसे यहाँ से इस तरीके से खोलेंगे, यहाँ से चारों ओर इस तरीके से खोलेंगे और हमारी बैग इस तरीके से आ गई है। देखिए कितनी सुंदर ये बैग हमारी शॉपिंग बैग लग रही है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।